लड़ाई जगडे के समय शरीर क्यूं कापता है और कुछ लोग क्यूं डरते हैं उसको इसके बारे में बात्चीत करते हैं मैं डॉक्टर दीपक एलकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा जैसे नमुखी तग्यों महाराष्ट्य में मुंबई पुने आपूला यहां प्रैट्टिस करता हूं कभी सारे लोग बहुत लड़ाई जगडा करने वाले होते हैं जगडालू होते हैं और वो छोड़ी बात के उपर गुस्सा करेंगे लड़ाई करेंगे जगडा कर लेंगे और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको गुस्सा आते हैं नहीं शाम सभाव तो दो अधा ही जखडा ओ तो अवैड रसे देखाइब। और दोट इस प्रकार कि भाथ जह इस से डरते हैं, वाद व्यवाद से डरते हैं और उन्हें चिलाची किसे डरते हैं। वो एका लगए हैं कि और गन्य च्निय स्वेश गंवी। वे देखना है। एक तो हमारे बोड़ी की sympathetic nervous system जो है sympathetic nervous system वो जो नसे है नर्ज जो है तो उसके जो दो हिससे रहते एक parasympathetic nervous system एक रहती है sympathetic nervous system परasympathetic nervous system वो relax करती है बोड़ी को Sympathetic Nervous System वो टेंशन मेलाती है, बोड़े को, जब स्ट्रेस है तो बहुत एक्टिवेट हो जाती है, तो बहुत एक्टिवेट हो जाती है, Sympathetic Nervous System, बहुत ज्यादा, और फिर वो एक बार एक्टिवेट हो गई तो, स्ट्रेस होर्मोन्स जो है, वो बहुत ज्यादा सिक्रिट होते हैं, स्ट्रेस होर्मोन्स, स्टिरोइट सिक्रिट होते हैं, डूपामीन सिक्रिट हो जाएगा, स्ट्रोणीन सिक्रिट हो जाएगा, तो ऐसे स्ट्रेस होर्मोन्स बहुत ज्यादा मात्रा में सिक्रिट हो होता है पसिन आ जाता है उनका चहरा एसा भयनक हो जाता है और फिर वो stress hormone से होता है और sympathetic nervous system से होता है क्या होता है कि कोई भी हमें दिखा कि भाई यह मेरे खिलाफ होने वाला है या कोई जंजट जगड़ा होने वाला है तो मैं क्या करूंगा एक तो में fight करूंगा मतलब वो जो सिंपतेटिक नेरोशिस्टिम रिदिमाग की वो मुझे fight करने के लिए ताकद देंगे और fight करना है तो मुझे स्टिरोइड लगेंगे stress hormones लगेंगे डूपामीन लगेगा fight करने के लिए और में तो फिर flight करना है flight मतलब भाग जाना तो भाग जाना क्योंकि वहां बहुत ज्यादा डर है, बहुत जा नुकसान हो जाएंगा तो वहां से भाग जाओ, तो उसके लिए भी मुझे होर्मोन्स लगेंगे, stress hormones, कि जिससे मेरे ताकद आके मैं भाग जाओंगा, तो यह fight और flight response हमारा होता है, जो fight करते हैं, उनके भी ह unwanted, नहीं चाहिए, ऐसी होती है, emotions ठीक ने रहते हैं, दिमाग बहुत गरम रहता है, बहुत ही गुस्से वाला हो जाता है, यह डरा होगा रहता है, फिर काम नहीं कर पाते हैं, फिर दिमाग जल्दी शांत होगा नहीं, दिमाग शांत नहीं होआ तो काम नहीं कर सकते हैं, तो करते हैं तो फाइटिंग करते हैं और उसमें अपनी बॉड़ी पूरी टेंशन में आएगे दिमाग भी टेंशन में आएगे और उसका असर फिर हमारे बॉड़ी की उपर होके फिर डाइविटिस होंगा, ब्लेड प्रेशर होंगा या अन्य बहुत शेरिग बिमारियें होती ह कि हम जब स्ट्रेस में आते हैं उसके वज़े से तो हमको क्या करना है दिमाग शान्त रियाक्ट नहीं हर बार गैप देना है कुछ भी हो जाता है तो तुरंद रेस्पॉंद थोड़ सी गैप लो शान्ती से विचार करो बाद में रेस्पॉंड करो मतलब जिम्मेधारे से बात करना है रेक्शन करना रीयक्षान करना फटाक से जवाब देना वह आता है मशिनरी से अंदर से आटोमेटिक तो हमको अपन से रेस्पॉंड करना है तो हम करेंगे तो जो स्ट्रेस फाइटिंग तना जगड़े इसके बुरे असर हमारे श्रीपर नहीं होंगे यह इसके बार में आपको कोई सवाल होंगे तो जरूर नीचे नंबर दिये वहां में कॉंटेक्ट करो मेरा एप है वह आप प्लेस्ट्रों से डाउनलोड कर सकते हैं वह आप डाउनलोड करके उसमें कभी सारे वीडियो आपको मिलेंगे फ्री चैटिंग आप कर हो सकते होंगे तो आप जरूर कीजिएगा आपके सवाल के जबाब मिल जाएंगे थैंक यू बेरी मच्छ कर दो आप